एक ऐसा फल जिसे खाने के बाद आपके उम्रा 20 साल बढ़ जाएगी और एक ऐसा फल भी है जिसे खाने के बाद लोगों की काम वासना बढ़ जाती है क्या आप एक ऐसे फल के बारे में जानते हैं जिसे खाने से आप हमेशा के लिए मौत की नीम सो सकते हैं पर क्या आपको पता है कि दुनिया में कहीं ऐसे फल भी है जिनका सिर्फ एक टुकडा खाने से किड्नी फेलियर और पेरालिसिस जैसे खत्रे को पैदा कर सकता है और सिर्फ बिमारी नहीं दुनिया में कुछ फल ऐसे भी है जो आपको हमेशा के लिए अब पाहीज बना सकते ह पर जब भी हेल्थ की बात आती है तो हमें फल खाने की सला दी जाती है तो दोस्तों आप भी फल खाने के शौकिन हो तो इस वीडियो को ध्यान से जरूर देखेगा क्योंकि आज हम दुनिया के ऐसे उन दस खतरनाक फलों के बारे में बताने वाले हैं जिनको खाना अपनी मौ काजू को आप नट मानते हो वो असल में सीड है जो सेप की तरह दिखने वाले फलों से जुड़ा हुआ होता है यह सीड फलों के बाहर नीचे के साइड लटका हुआ होता है जो दिखने में तो काफी डिलिशेस लगता है लेकिन इस खाना जहर खाने जितना खतरनाक है क्यो लोग सोच रहे होंगे कि अगर काजू का यह बीच इतना खतरनाक है तो फिर हम इसे खाते कैसे हैं तो दोस्तों आपको बदा दे कि जिस काजू को हम और आप खाते हैं उसे कहीं सारे प्रोसेस से गुजरना पड़ता है तब जाकर वो खाने लाइक बनता है इसलिए अगर आपको कभी कोई कच्चा काजू दिखाए दे तो उसे खाने की घलती कभी ना करें नमबर दो वाइल्ड एरुम दोस्तों बेरिस का स्वाद तो आप सबने चका होगा लेकिन बेरिस की तरह दिखने वाले इस फल को चकने की गलती आप कभी मत करियेगा एरूम मेंकुलेटूम, एरूम लिली, बॉबिंस एंड एडर्स रूट जैसे नामों से पहचाना जाने वाला ये फल यूरोप और तूर्की में पाए जाता है ये फल इतना जादा जहरीला होता है कि सिर्फ इसका एक फल खाने से ही व्यक्ति को पेट दर्थ के साथ-साथ मूँ, जीब और गले में सूजन आ जाती है जिसके बाद कुछी तेर में व्यक्ति को सांस लेने में दिक्कत होने लगती है ऐसे समय में अगर व्यक्ति को तुरंत इलाज नहीं मिलता तो उसकी जान पर भी खत्रा आसकता है वैसे इंसानों के अलावा जानवरों के लिए भी ये फल काफी जादा घातक होता है लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी किस फल को खाने से पक्षियों को कोई नुकसान नहीं पहुँचता दरसल पक्षी बहुत ही कम कॉंचिटी में इस फल को खाते हैं जिस वज़़े से ये फल उन्हें जादा नुकसान नहीं पहुँचा पता नमबर तीन पाइनेपल लिली साउथ अफरिका, बोट्सवाना, जिंबामबे और मलावी में पाए जाने वाले इस फल का नाम पाइनेपल लिली इसके रंग रूप आकार की वज़़े से पढ़ा है इस फल के टॉप पर माजुद हरी पत्या इसे बिलकुल पाइनेपल की तरह दिखती है लेकिन इसका रंग पाइनेपल की तरह येलो ना होकर परपल होता है अलाकि जब ये फल आकार में छुटा होता है तो उस समय इसका रंग हरा रहता है लेकिन जैसे जैसे ये फल बड़ा होता जाता है उसका रंग पिंक वा परपल होता जता है जो कि देखने में बहुत ही खूबसूरत लगता है वैसे अगर आप इसकी खूबसूरती को देखकर इसे खाने की सोच रहे है तो आपको बजा दी कि ये आपकी सबसे बड़ी गलती होगी क्योंकि इसे खाने के बाद आपको पेट दर्ग, शरीर में खुझली और सांस फूलने जैसे समस्याओ का सामना करना पड़ सकता है दोस्तो नौर्थ अमेरिका में पाए जाना वाला ये फल जहरेले फलों के लिस्ट में अपनी एक खास जगा बनाए हुआ है वाइल कुकुमबर के अलावा ये फल, प्रिंकली कुकुमबर, बर कुकुमबर जैसे नामों से भी जाना जाता है इस फल पर लगे काटे इसे देखने में जितना खतरनाक बनाते, उतना ही जादा ये खातक भी होते अगर ये काटे किसी को चूप जाए तो वहाँ अच्छा खासा घाउं कर सकते है वैसे तो इन लुकीले काटों को देखकर कोई इस फल को खाना तो दूर, छूने तक की गलती नहीं करता लेकिन अगर कोई धुरंदर इन काटों को निकाल कर इन फलों को खा लेता है तो उसे असहनिय पेट दर्ग और हैर फॉल जैसे समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है दोस्तों सफेज रंग का ये फल देखने में बिलकुल एक डॉल की आँख की तरह लगता है और इसी वज़से इसे वाइट बेनेवरी अकाटिया पाच्चे पोड़ा जैसे नाम से भी जान जाता है नौर्थ अमेरिका, इस्टन केनेडा, मिड वेस्टन और इस्टन उनाइटेज स्टेट्स में पाए जाने वाला ये फल दिखने में भले ही खूबसरत हो, मगर ये फल और इसका पाधा दोनों ही बहुत ही जादा डेंजरस होते है इस पाधे में कार्डियोजेनिक नाम का टॉक्सिन मौझूद होता है इसलिए अगर कोई गलती से इनका एक फल भी खा लेता है तो इसका जहर सीधा कार्डियक मसल्स टिश्यू पर अटेक करता है ऐसे में अगर पीडित व्यक्ति को तुरंथ होस्पिटल नहीं पहुँचाए जाए तो उसे पैरालिसिस हो सकता है और कई बार तो व्यक्ति की मौत भी हो जाती है इसलिए दोस्तों किसी भी अंजाने फल की खुबसूरती को देख कर आप उसे खाने की गलती मत करना दोस्तों दुनिया के सबसे जहरीले पौधे में शामिल रौजरी पी युनाइटिस स्टेट्स और नौर्थ अमरीका के अलावा हमारे इंडिया में भी पाये जाता है लोगों के बीच ये फल जैकेट्री पीन और एब्रेस प्रेक्टोरिस नाम से फेमस है ये फल अन्य फलों की तरह पेड़ पर लगते है और जब पकते है तो अपने फलियों से बहार आ जाते है इन फल आकार बिलकुल मटर की दानों की तरह होता है लेकिन इनका रंग मटर की तरह ग्रीन ना होकर रैड वर ब्लैक होता है इस फल के रूप रंग को देखकर इसे डैविल आई कहकर भी पुकारा जाता है वैसे अपने नाम की तरह ये फल काफी डेंजरस भी होते हैं इन्हें खाने के बाद व्यक्ति को उल्टी, बेहोशी और कई बार तो लिवर फैलियर जैसे समस्याओं का सामना करना पड़ता है और कई बार तो लोगों की मौत भी हो जाती है इसलिए लोग इस डेंजरस फल को खाने से परहिश करते हैं लेकिन बहुत से लोग इस फल की खूबसूरती देखते हुए इसका नेकलेस बना कर पहनना पसंद करते हैं दोस्तो नौर्थ अमेरिका में पाये जाना वाला ये फल लोगों के बीच कोमन बटन बुश बटन विलो एंड हनी बैल्स के नाम से भी फेमस है ये फल आपको आसानी से किसी भी लेक के पास देखने को मिल जाएगा देखने में ये फल बिलकुल लीची की तरह लगता है ये फल के साथ एक फूल भी लगता है और ये फल और फूल दोनों ही बहुत ही जादा खतरनाक होते हैं इन में फैलो थीन नाम का टॉक्षिन मौजूद होता है जो इंसानों में उल्टी और पैरालिसिस जैशी समस्याओं को पैदा करता है ये जानवरों के लिए भी काफी जादा खतरनाक होता है खास करके घोडों के लिए घोडों को इस फल और फूल दोनों से दूर रखना चाहिए दोस्तों ब्लू रंग का दिखने वाला ये फल नौर्थ अमरिका और एश्या में पाये जाता है इसके खूबसूरत नीले रंग को देखकर अक्सर लोग इसे खाने की गलती कर देते हैं इसका खाम्याजा उन्हें अपनी जान देकर चुकाना पड़ता है वैसे बड़ों को ये फल जादा नुकसान नहीं पहुँचाता लेकिन बच्चों में ये घातक प्रभाव छोड़ता है इसे खाने के बाद बच्चों में पेट दर्थ, उल्टी और स्कीन डिजीज जैसे समस्याओ को देखने को मिलती है इसलिए दोस्तों ध्यान दिजिएगा किसी भी अंजान फल की खूबसूरती को देखकर उसे अपने बच्चों को खिलाने की गलती मत कीजेगा वरना रिजल्ट बहुत ज़्यादा खतरनाक हो सकता है दोस्तों इस फल के नाम सही आप समझ गए होंगे कि ये फल यूरोप में पाये जाता है वैसे आपका सोचना बिल्कुल सही है अपने खूबसूरती से लोगों का आकरशित करने वाला ये फल यूरोप में पाये जाता है इसे यूनोममस यूरोपियस एंड कॉमन स्पाइडल जैसे नामों से भी जाना जाता है ये बाहर से पिंक और अंदर से ओरेंज कलर का होता है इस फल के साइज को देखकर आप इसे हलके में लेने की गलती मत करेगा ये चोटा सा फल काफ़ी जादा डेंजरस होता है इसे चूने बर से व्यक्ति को स्केन इंफेक्शन हो जाता है और इसे खाने से किड्नी फेलियर जैसे समस्याओं का सामना करना पड़ता है और बच्चों को तो इससे कोसो दूर रखना चाहिए क्योंकि ये खूब सुरच सा फल उनकी जान भी ले सकता है दूस्तों तर्बूस की तरह दिखने वाला है ये फल अब तक बताये गई सभी फलों में सबसे ज़्यादा खतरनाक माना जता है अफ्रिका में पाये जाने वाला ये फल बार से हुबहू तर्बूस की तरह होता है लेकिन अंदर से लाल ना होकर बिल्कुल सफेद होता है और अगर इसके टेस्ट की बात करें तो इसका टेस्ट बिल्कुल पायनेपल की तरह होता है लेकिन ये फल तर्बूस या पायनेपल की तरह फाइदेमन ना होकर काफी ज़्यादा नुकसान दैक होता है इसे खाने के बाद ग्रक्ति को पेट, दर्द और उल्टी जैसे दिक्कतों का सामना करना पड़ता है और सिर्फ इनसान ही नहीं बलकि घोडे, गाई, भैस और बक्री जैसे जानवरों के लिए भी ये फल काफी खतरनाक सावित होता है दोस्तों इनसावी फलों के बारे में जानने के बाद एक बाद तो साफ है, कि आप कभी भी किसी ऐसे फलों को ना खाए, जिससे आप अब तक अनजान हो, वरना कहीं ऐसा ना हो, कि फल के खूबसुरत या आपकी जान की दुश्मन बन जाए तो दोस्तों इन सभी वोलों में सबसे जान लेवा और सबसे खूब सुरत फल कौन से लगा हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएगा और वीडियो अच्छा लगा हो तुश्वरों को लाइक करेगा शेर करेगा साथ से जाधा लोगों तक और ऐसी ही और भी फैक्ट वीडिय चैनल को जिसके लिंक अमने नीचे कमेंट सेक्षन में दे रखी है धन्नी बाई